हेलो एंड वेलकम डियर स्टूडेंट्स रोन अकाडमी जेई चानल इस जेई लाइव डेली और बच्चो यह हमारा लेक्चर नमबर सेवन है वेक्टर अलजेब्रा का लास लेक्चर में हमने स्केलर ट्रिपल प्रोड़क्ट स्टार्ट कर दिया था उसी के कुछ इंपोर्ट इन पर वेज़ रगर कोश्टन आ गए तो आपको यहां पर उन कोश्टन को करने में बहुत दिक्कत आएगी तो इसलिए आज के लेक्चर में काफी कुछ इंपोर्ट सा डिस्केशन होने वाला है आएम समीर चिंचोलिकर आयो टन मैं बीटेग एंटेग फ्रॉम आइट रूर की और यहां पर कोई नया है जिसने अभी भी अनक्याटमी जेए चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे बहले तो उसने रेड बटन प्रेस करन चाहिए क्योंकि यहां पर आपके रेगुलर लेक्टर हो रहे हैं from 7 to 10 for physics, chemistry and maths ठीक है और आपको यहां पर जेए के लिए पूरी तरह से ready किया जा रहा है आपको इसाम को quizzes भी होती है ठीक है आपके रेगुलरी guidance sessions भी होते हैं ठीक है so what we are trying is we are trying to provide as a team quality content to all of you for free through this particular channel okay so make sure that you also spread the word and share this particular lecture and like this particular lecture and share it with the hashtag jlivedaily जो हैं पर हमारा series का नाम है ठीक है ताकि हम आपके post को अच्छे से follow कर पाएंगे ठीक है on facebook as well as on instagram बचो अगर आप यह करोगे तो यहां पर mission को लेके साथ आगे बड़े हैं जो revolution हम create करना चाह रहे हैं वो जादा से जदा बड़ा हो पाएगा और इंडिया में कोने कोने में बच्चों को quality education मिल पाएगा free of cost ठीक है so do spread the word अगर आपको लगता है कि आप हमारे साथ कुछ conversations करना चाहते हैं आपके अगर कुछ queries हैं कुछ doubts है then we all four are present on telegram app telegram app पर बच्चों हमारा एक अनकाडमी जे का group भी है अगर आप उस group को join करना चाहते हो then it is really easy telegram app download करने के बाद में अपने browser में आपको लिखना है tinyurl.com slash jee live chat and you'll get permission to join the group जहां पर हमारे साथ में already लगभग 25,000 बच्चे जूड़ चुके हैं ठीक है so that's a really big number इतने सारे बच्चों को देखके एक तो बहुत जादा motivation आएगा आपको कि you are not alone यहां पर आप अकेली ही online पढ़ाई करके jee crack करने की कोशिश नहीं कर रहे हो we are using it in a very good cause कि यहां पर हम education प्रोवाइड करें थ्रू यूट्यूब लेकिन anacademy plus जो platform है वो education के लिए ही बना हुआ है ठीक है तो वहां पर कुछ ऐसी facilities है जो youtube पर नहीं हो पाती है और उस वैसे anacademy plus बहुत ही amazing platform बनता जा रहा है teachers के लिए भी as well as students के लिए भी ठीक है यहां पर जो live classes होती है बच्चों उसके अंदर interaction बहुत जादा personalized होता है और आपके सारे queries on the spot cover हो जाते हैं साथी साथ यहां पर आपके doubt clearing के अलग से dedicated lectures होंगे और आपको यहां पर test series attempt करने को मिलेगी computer based test series attempt करने को कि every Sunday ठीक है so that is a big plus अगर आप एक single subscription लेते हो on academy plus का you will get all these facilities and the best part is कि हम चारो teachers के साथ साथ यहां पर इंडिया के और भी awesome teachers पढ़ा रहे हैं और उन teachers से पढ़ने के लिए आपको कोई अलग subscription नहीं लेना होगा you will just subscribe to your goal और उस goal को achieve करने के लिए यहां पर जितने भी teachers हैं जितने भी facilities हैं वो सब आपके लिए open हो जाएंगे and you are free to use that platform as as much as you can और बच्चों यहां पर आपके जो courses चल रहे हैं emerge 11th class की बच्चों के लिए और evolve 12th class की बच्चों के लिए यहां पर सारे ही sessions जो अभी तक हो चुके हैं वो आपको recorded format में मिलेंगे ताकि अब जो बच्चे जॉइन कर रहे हैं उनका नुकसान ना हो और वो बहुत जल्दी अपना backlog कवर कर पाए ठीक हैं तो किसी भी बच्चे के मन में अगर यह बात है कि हम पीछे आले जो lectures हमारे चूड गए हैं उसका हम कैसे cover up करेंगे then वो अ को subscribe करो ठीक है आईटी जेए को जब सब्सक्राइब करने की कोशिश करोगे तो आपके बास में multiple options आएंगे उन options में से जो सबसे ज़्यादा affordable options है वो 12 month and 24 month subscriptions है ठीक है you can go for lower subscriptions also लेकिन उस case में थोड़ा सा आपको यहां पर affordability कम नजर आएगी ठीक है यहां पर unacademy prices काफी क हम रखी है आप यहां पर देख सकते हो कि after you use J.E.Live code जो हमारे team का code है the price comes down to 27,000 for one year ठीक है एक साल तक आप यहां पर multiple teachers के साथ में interact कर पाओगे ठीक है यहां पर test दे पाओगे अपने doubts क्लियर कर पाओगे ठीक है and all that will happen at this cost 27,000 रुपीस ठीक है तो अगर यहां पर कोई evolution that is going to change the way students are preparing for your J.E.Examination ठीक है so you could be one of those students और यहां पर बचो अगर आप एक्चुली इसको cost लगती है ठीक है then you can understand कि यहां पर कितना अधा affordable price रखा गया है all right and if you are in class 11th then two years का जो subscription यहां पर 24 month का subscription it is even more affordable ठीक है so go for these options ताकि आपको यहां पर लंबे समय तक mentorship मिल पाए through all the teachers who are on academy plus ठीक है okay चोड़ तो बच्चों स्टार्ट करते हैं आज का discussion homework जो मैंने दिया था उसके साथ में जो Sunday को class हुई थी उसके अंदर हमने यह homework के साथ में discussion end किया था हमने scalar triple prod का बच्चों discussion स्टार्ट कर दिया था और यहां पर बोला क्या है the value of a so that the volume of parallel prepared यहां पर यह जो particular figure बनता है हमारा 3D वाला उसका volume कैसे निकलेगा उसको volume निकलता है box of ABC से box of ABC याद आ रहा है आपके पास जो figure बनता है एक बार जल्दी से recall करवा देता हूं मैं आपको हमारे पास यह जो figure बनता है ठीक है parallelogram जिसके सारे faces है एक ऐसा 3D figure जिसके सारे faces parallelogram में वो क्या है parallel prepared है और उसका आपको अगर volume निकालना होता है तो आपके edges अगर यहां पर a vector b vector और c vector होते हैं तो हम इनका box निकालते हैं मतलब क्या निकालते हैं scalar triple product निकालते हैं और आपके पास में volume का answer आ जाता है साथी साथ हम ने क्या बोला था क्योंकि box का answer negative भी आ सकता है तो हम इसके ओपर mod लगा कि चीजों को positive बना लेंगे अगर हमारा answer positive नहीं आता है तो ठीक है तो यहां पर क्या दिया हुआ हुआ value of a so that the volume of parallel pivot formed by these vectors ठीक है आपके पास में यह तीन vectors गीवन है क्योंकि आपके पास में यहां पर vectors components के format में गीवन है तो हमें क्या पता होता है box का answer किसे निकलता है determinant की value solve करके निकलता है कौनसा determinant coefficient जो है हमारे पास उनको use करके determinant बना लो उसको solve करने से box का answer निकल के आएगा तो यहां पर आपके पास में box abc कितना हो का चलो देखते हैं यहां पर box abc हो जाएगा आपके पास में determinant के अंदर पहला वाले का value कितना है i के साथ में 1 है फिर j के साथ में a है और k के साथ में 1 है ठीक है तो आपके determinant की पहली row complete हो गई यहाँ पर second वाले में आप देख सकते हो कि यहाँ पर i vector है ही नहीं, i cap है ही नहीं इसका मतर बेसिकली i cap का coefficient 0 है, j का 1 है और k का a है और वैसी last वाले को देखो, i cap के साथ में आपके पास में a लिखा हुआ है उसके बाद आपके पास में j है नहीं, तो 0 आएगा और k के साथ में 1 लिखा हुआ है इस चीज को solve करते हैं, तो आपके पास में क्या आएगा, box a, b, c का value निकल के आएगा let us see यह कितना आएगा, ऐसे करते हैं इसको directly solve कर ले जाए, 1 के साथ में क्या जा रहा है product में 1 ही जा रहा है, उसके बाद minus a के साथ में क्या जा रहा है, product में minus a square जा रहा है और last वाला जो 1 है, उसके साथ में product में क्या जाएगा, आपके पास में minus a जाएगा so you are getting a very simple expression, which is a cube minus a plus 1 अब यह अगर आपको volume है, because box abc से आपको volume निकल के आ रहा है, अगर यह आपका volume है then in that case आपको क्या करना पड़ेगा, आपको इसको maximize करना है और आपको वो value a की बतानी है, जिसके लिए यह maximum निकल के आने वाला है ठीक है, that is the thought here, ठीक है, sorry, minimum निकल के आने वाला है, all right, minimum निकल के आने वाला है all right, so let us reframe the question, let us re-read the question, minimum यहाँ पर value पूछी गई है तो यहाँ पर maximum minimum का हमें basic concept अलड़ी पता है, application और derivatives हमने शुरू से लेके end तक पूरा पढ़ा हुआ है और यह concept तो बहुत दी basic बन गया है फिर तो, आपके असमें जो volume लिखा हुआ है, वो a के terms में लिखा हुआ है आपके असमें volume लिखा हुआ है, a के terms में, a cube minus a plus 1, ठीक है तो इसको कर देते हैं, differentiate with respect to a, तो अगर मैं with respect to a, volume को differentiate करूँगा तो मेरे पास कितना आ जाएगा, 3a minus 1, और अगर मैं इसको equate करूँगा, 3a square minus 1 अगर मैं इसको equate करूँगा 0 से, तो आपके असमें value क्या के निकल के आ रही है आपके असमें a square की value 1 by 3 है, इसलिए a का value आपके असमें plus minus 1 by root 3 है तो आपके पास में अगर cubic expression होता है, ठीक है, आपके पास में अगर cubic expression होता है then in that case क्या आप यहाँ पर बता सकते हों कि plus और minus 1 by root 3 में से कौन सा वाला value आपको minimum देगा कौन सा वाला value यहाँ पर आपको minimum देगा, क्या आप यहाँ पर सोच के बता सब आओगे ठीक है, I guess यहाँ पर आपके पास में plus वाला जो आएगा, वो minimum आएगा और इसमें अच्छी बात यह है कि option सितने आसान है कि आपके पास में दूसरा option confuse करने के लिए ही नहीं, यहाँ पर बड़ी आसानी से आप C mark करके आगे बढ़ सकते हो ठीक है, अधर वाइस हमें secondary to test जैसा कुछ यहाँ पर देखना पड़ता लेकिन यहाँ पर हम one by root three के साथ में आगे बढ़ पाएंगे क्योंकि यहाँ पर और कोई option हमार पास नहीं है, clear हो रहा है हमें ज़्यादा focus किस पर करना है वैसे यहाँ पर कि हमें क्या volume का मतलब box से निकलता है यह याद हुआ है या नहीं हुआ है, ठीक है, all right, चलो, आगे बढ़ते हैं यहाँ पर और समझते हैं आज के discussion में क्या-क्या important points हम याद रखना चाहते हैं, ठीक है आई होप यहाँ पर discussion सारे बच्चों को clear है, आई होप इतना basic level का differentiation सारे बच्चों को आता ही होगा, ठीक है, all right, what we are getting is values of roots of derivative, ठीक है, all right, चलो, तो आपके बास में जो important results हैं बच्चों, आप देखते जाओ, एक एक करके इनको समझने की कोशिश करेंगे कि यह results आखिर आया कैसे हैं, ठीक है, और फिर उनके उपर इस बात को समझने की कोशिश करते हैं, काफी कुछ लिखा हुआ है, don't worry about the length and breadth of the expression, ठीक है, यहाँ पर हम बोलना क्या चाह रहे हैं, basically, कि आपके पास में तीन vectors हैं, आपके पास में है A vector, आपके पास में है B vector और आपके पास में है C vector, लेकिन यहाँ पर जो यह तीनों vectors ABC हैं, यह I cap, J cap, K cap के terms में represented नहीं है, ठीक है, यहाँ पर यह क्या है आप आउज़र कर पा रहे हो, कि यह किन के terms में represented हैं, यह linear combination of vectors बना के लिखे हुए हैं, I hope सभी ने linear combination of vectors वाला lecture attend किया था, ठीक है, हमारे पास यहाँ पर तीन अलग-अलग non-coplanar vectors हैं, LMN are non-coplanar vectors, ठीक है, जब भी हमारे पास तीन non-coplanar vectors होते हैं, उनकी मदद से हम space में कोई भी तीसरे vectors बना सकते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर आपके पास में यह तीनों vectors LMN की से लिखे हूँ है, using some coefficients A1, A2, A3, B1, B2, B3, and C1, C2, C3, आपके पास में अगर ऐसा scenario आता है, और अब अगर कोई आपको बोलता है कि आप box ABC निकाल के बताओ, ठीक है, तो इस particular scenario में आपको फिर से box ABC निकालने के लिए coefficient वाला determinant तो create करना ही है, coefficient वाला determinant तो create करना ही है, जैसे यहाँ पर आपके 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 हैं, A1, A2, A3, वो आपको यहाँ नजर आ रहे हैं, B1, B2, B3, C1, C2, C3, जैसे अभी हमने last question में किया था, बिल्कुल same logic यहाँ पर हम apply करके question को आगे solve करेंगे, लेकिन extra क्या आएगा यहाँ पर ध्यान से द अपने आप में non-coplanar vectors हैं, तो किसी भी vector को actually लिखने के लिए, मैं उसको लिखता था, I, J, K, K, T, उसमें ही हूँ, आई यहाँ विवास उन में, तो यहाँ पर ऐसा हो सकता है कि आपका जो L है, आपका जो L vector है, that is nothing but L1 I cap plus L2 J cap plus L3 K cap, ठीक हैं, वैसे आपके पास में जो M vector है, that is M1 I cap plus M2 J cap plus M3 K cap, और वैसे आपके पास में जो N vector है, that is N1 I cap plus N2 J cap plus N3 K cap, ठीक हैं, यह कुछ vectors हम ऐसे दिमाग में रखके चलते हैं, ठीक हैं, अब यहाँ पर सोच के देखो, कि आप अगर यहाँ पर box of L MN लिखना चाहोगे, तो box of L MN में क्या आएगा, यह जो आपके सामने coefficients नजर आ रहे हैं, उनका determinant बन के आएगा, yes or no, यहाँ पर जैसे हमें box of ABC निकालता हैं, हमें A1 A2 A3 यूज़ करने की ज़रूत हैं, वैसे box of L MN निकालने के लिए, मैं L1 L2 L3, M1 M2 M3 और N1 M2 M3 यूज़ कर सकता हूँ, ठ उसको further क्यों नहीं लिखा उसने, क्योंकि उसने यह define नहीं किया था, हम समझने के लिए इसको define कर रहे हैं, ठीक है, अदर्वाइस आपको expression तो यह ही याद रखना है, ठीक है, all right, तो इसको जब apply करेंगे questions में आपको ज़्यादर clarity आएगी, but let us try to stick to this expression, और इसको समझने के और जादो कोशिश करते हैं कि ऐसा क्यों हो रहा है, जब आप यहाँ पे इसको भी लिख दोगे, L1, L2, L3 के terms में, अगर आप इस box of element को भी लिख दोगे, आपको क्या नज़र आएगा, दो यहाँ पे products नज़र आएंगे, determinant के products नज़र आएंगे, ठीक है, यह जो determinant के product open हो तो आप लोगों को मेरे ख्याल से पता है कि determinant work कैसे करता है, ठीक है, आप उन दोनों determinants को multiply करके आराम से देखना, कौन से determinant को, A1, A2, A3 वाला और L1, L2, L3 वाला, और आप एक और काम करके देखना, आप यहाँ पे A vector को भी change करना, ठीक है, A vector को कैसे change करेंगे, A vector को हम ऐसे लिखेंगे, A1 multiply करेंगे इसके अंदर, क्योंकि A1 L vector है, A2 multiply करेंगे इसके अंदर, A3 multiply करेंगे इसके अंदर, ठीक है, और फिर उन तीनों को add कर लेंगे, ठीक है, तो जब यह करोगे तो आपके पास में, अब IJK के साथ में जो आ रहा है, उससे जो single determinant बनेगा, वो exactly इनक यहाँ पर determinants नजर नहीं आ रहा है, then it is still okay, आगर आपको समझ में नहीं आया, तो भी चलेगा, लेकिन यह result तो आपको याद करना ही है, ठीक है, यह result याद किये बिना आगे नहीं बढ़ेंगे हम, ठीक है, आपके पास में यहाँ पर result क्या है, result यह है कि अगर A vector जो है, वो in that case, जैसे आप coefficient का determinant बनाते हो, वो तो बनाई लो, लेकिन साथ में extra box of LMNB लिखो, ठीक है, यह basic result है, इसको apply करके देखते हैं, ठीक है, ताकि और जादा confidence आए कि हाँ, यह करने से फायदा होगा, ठीक है, so here is a very easy question, very easy क्योंकि अब हमें important result पता है, ठीक है, लेकिन इसको आपके पास में ABC, तीन non-coplanar vectors दिये हुए हैं, और आपके पास में यह तीन vectors को multiply करने के लिए बुला गया है, ठीक है, यह आपका पहला vector है, यह आपका दूसरा vector है, यह आपका तीसरा vector है, थो यहाँ पर हमें cross हमेशा पहले करना होता है, यहाँ पर bracket लाग के और भी बस एकलिबाव of ीट्गुश से उनके साथ में मैं एककर करें लेना करता हैब कियों कि नाइन टरोभाइगा करने की कोशिक करते हैं और फिर उसको simplify करते हैं लेकिन जो अभी हमने रिजल्ट पढ़ा है, वो इस question को देखो, कितने जल्दी solve कर देगा, वो यहाँ पर देखना जरूरी है, ठीक है, तो यहाँ पर आप क्या सोचो, कि आपके पास मैं actually तीन vectors हैं, जो मैंने हाँ पर mark करकर रखे हैं, वो आपके तीन vectors, ठीक है, इनको कुछ और नाम देना पड़ेगा, let us say, हाँ पर मैं इनको नाम दे रहा हूँ, P vector, P vector मेरे पास A vector प्लस B vector प्लस C vector, उसके अदर मेरे पास है Q vector, which is A vector प्लस B vector, C vector उसके अंदर है नहीं, और मेरे पास है R vector, which is A vector प्लस C vector, इसके अंदर फिर से B vector नहीं है, ठीक है, तो जो नहीं है, उसका coefficient इसका मतलब हम 0 यूज़ कर सकते हैं, अब अगर मैं PQR यहाँ पर यूज़ करूँगा, जो expression मुझे find करना है, तो यहाँ पर बनेगा क्या, आप क्या उस बनेगा यहाँ पर P vector dot Q vector cross R vector, अब ये expression जो है, यह तो box of PQR है न, यहाँ पर हम क्या find करना चाहते है, box of PQR find करना चाहते है, अब हमारा question जो है, काफी कुछ theory से match कर रहा है, आपके पास में 3 vectors हैं, जो IJKK के format में लिखे हुए नहीं है, वो किनी और vectors के format में लिखे हुए, और वो 3 vectors के से हैं, non co-planar vectors हैं, ठीक है, तो in that scenario, अगर को आपको PQR का box निकालने के लिए बोलेगा, तो आप क्या करोगे, ABC के साथ में जो coefficients लिखे हैं, उनका the determinant create कर ही लोगे, कितना कर लोगे, इनके coefficients का determinant तो create कर ही लो, मतलब क्या आएगा आएगा आएगा, 111, क्योंकि ABC के quotient 1 है, फिर यहाँ पर आएगा 110, और यह जो आपके पास में determinant है, यह तो आपको create करना ही है, लेकिन साथ में extra क्या multiply करना है, box of ABC भी multiply करना है, box of ABC भी multiply करना है, ठीक है, all right, तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि आपके options जो है, वो अरड़ी box of ABC के terms में ही है, तो कितना अच्छा हो गया, अब मुझे इसका उनलब क value 0 है, तो 0 answer आएगा, मतलब आजाके आपको यहाँ पर बस determinant की calculation करना ही है, जो यहाँ पर करना बहुत यहाँ आसानी है, क्योंकि यहाँ पर numbers भी बहुत आसानी से हमें नजर आ रहे है, ठीक है, तो यहाँ पर एक basic सा transformation कर लेते हैं, ऐसा करते हैं, जो determinant है, इसके अंदर row 1 changes to row 1 minus row 2 कर लेते हैं, row 1 goes to row 1 minus row 2, आगर row 2 यहाँ पर मैं subscribe कर दूँगा तो आपके आसमें जो determinant नया बनेगा, वो और भी आसान हो जाएगा, यहाँ पर बनेगा 0, 0, 1, और बाकी चीज़े हमने change नहीं की हैं, तो वो ऐसा कुछ यहाँ पर बनने वाला है, ठीक है, इतना अगर हमें समझ में आया है, तो यहाँ पर अब क्या मैं इसको open कर दूँ आसानी से, आगर मैं 1 के साथ में देखता हूं, multiplication में क्या आएगा, तो 1 के साथ में multiplication में आएगा 0, minus 1, ठीक है, और box of ABC तो वैसा ही लिखा हुआ है, now that gives us minus of box of ABC, and that's why D becomes your correct answer, ठीक है, तो इसके पहले जो हम हमेशे याद रखेंगे, कि आपके पास में अगर ABC, IJK के terms में ना लिखकर किसी और vector के term में लिखे हुए है, तो हम यहाँ पर coefficient determinant तो लिखते ही है, box निकालने के लिए, box निकालने में टार्गेट है, box निकालने के लिए coefficient का determinant तो लिखना ही है, लेकिन साथ ये साथ आपको जो दूसरे vector से उनका भी box multiply करना पड़ता है, clear है, all right, so this was the first important result that I wanted to discuss with you, let us move on to the second important result, now this again is a very popular question, कि आप से यहाँ पर volume of tetrahedron पूछा जाता है, क्या पूछते हैं आप से, volume of tetrahedron कितना, तो पहले तो बताओ कि आपको tetrahedron figure पता है कि नहीं पता है, ठीक है, यहाँ पर आप के पास में कैसा figure है, pyramid जैसा figure है, लेकिन ऐसा pyramid जिसका base triangular है, हमें जो Egypt के pyramid याद है, ठीक है, वो जो हमें अच्छे-च्छे pyramids देखने को मिलते हैं, photos में, ठीक है, वो basically square base वाले pyramid होते हैं, now pyramid could be of square base also, it can be of triangular base also, triangular base वाला जो होता है, उसको हम यहाँ पर specifically tetrahedron बोलते हैं, ठीक तो मतलब आपका base क्या हो गया, यहाँ पर आपका base एक triangle हो गया, और वो किसी एक point पे converge कर रहे हैं, ठीक है, फिर उपर आके इसकी सारी जो edges हैं, वो एक single point पे आके उपर converge कर रहे हैं, यह आपका figure tetrahedron हो गया, आपने chemistry में यह जरूर सुना हुआ होगा, क्योंकि chemistry में हम यह है ना, ऐसा कुछ तो आपको सिखाया होगा, तो वैसा ही कुछ यहाँ पर आपके सामने figure है, जिसका volume अब हम निकाल सकते हैं, using the idea of vectors, ठीक है, vectors में भी specifically box of ABC की मदद से, हम यहाँ पर निकाल सकते हैं, ठीक है, scalar triple prod का हम यहाँ पर discussion करना चाहते हैं, लेकिन उसके पहले हम यह यहाँ पर जो basic formula है वो पता करके रख लेना चाहिए, ठीक है, तो यहाँ पर कोई भी pyramidal structure जब होता है, तो उसके formula का value कैसे निकलता है, one third of area of base into height, कैसे होता है, one third of area of base into height, जैसे आपको यहाँ पर कोन, कोन यादे, कोन में भी ऐसे कुछ करते हैं, one by three pi r square h, one by three pi r square, pi r square क्या है, जो यहाँ पर circular base है, उसका area है, ठीक है, into h, h क्या होता है, कि कितना height का वो कोन है, ठीक है, बिल्कुल उसी तरह से यहाँ पर आपके पास figure का volume निकल के आ रहा है, one third of a not into h, ठीक है, आगर हमने यह basic idea पता कर लिया, कि pyramid का यहाँ यह tetrahedron का volume कैसे निकलता है, then we can actually start analyzing it using vectors, तो right वाले figure बाद में देखते हैं, पहले left वाले figure के उपर concentrate करो, आपके पास यहाँ पर अगर एक parallel prepared है, जिसके edges जो है, वो a vector, b vector और c vector है, कौन से वाले, co initial vectors यहाँ पर आप बोल सकते हो, तीनों के तीनों vectors यहाँ पर, वो point से originate हो रहे हैं, ठीक है, तो इसका जो volume है, यह हमें already लिखते आता है, इसका volume कितना हो जाएगा, इसका volume हो जाएगा, आपके पास में box of ABC, यह आज हमने एक homework question में भी use किया था, ठीक है, अब यहाँ पर मैं आपको बोल रहा हूँ, कि आप बस इतना सा सोचो, कि आपके पास में initial point O तो था ही, ठीक है, और आपके आपके figure बनाने की कोश्च करूंद क्या होगा, ऐसकुछ बनेगा, मैंने यहाँ पर सारे vertices connect कर दी, ठीक है, मेरे पास OA, OB और OC पहले से था, मैंने यहाँ पर BC, BA और CA connect कर दी, तो आपके पास में यहाँ पर जो figure बना है, that is actually a tetrahedron, ठीक है, यहाँ पर आपके पास में जो figure बना है, that is a tetrahedron, जहाँ पर आपका base क्या, यहाँ पर आपको clearly नजर आ रहा है, आपका base कौन सा है, यह आपका triangle वाला जो figure है, यह आपका tetrahedron का base है, ठीक है, और बाकी यहाँ पर sides है, बाकी यहाँ पर तीन sides है, जो C point पर आके converge कर रही है, अब अगर हमें यह figure दिख गया है, कि य record करने की कोशिश करते हैं कि इसका tetrahedron का volume कितना निकल के आना चीए, तो अभी अभी हमने क्या देखा है, कि आपका जो volume होगा, वो कितना हो जाएगा, one third of area of base into height, ऐसे कुछ होने वाला है, area of base into height, और अगर आप यहाँ पर parallel pivot का volume देखते हो, तो वो क्या था, यह volume थोड़ directly, instead of a naught, ठीक है, a into h था यह, और यहाँ पर h कैसे निकला था, यह जो ऊपर वाला था, वो basically नीचे तक आते आते कितना height generate कर रहा है, वो आपकी h की value थी, ठीक है, और area इस case में कितना था, area of base इस case में कितना था बच्चों आपका, आपके पूरा का पूरा parallelogram जो base है, वो area of base था, clear हो रही बात, तो हमें अगर इस figure का value निकालना चाह रहा हूँ, तो मैंने क्योंकि same figure के अंदर tetrahydran create किया है, तो अभी भी मेरा height है, वो तो change होने वाला नहीं है, यहाँ पर जो सबसे important हम चीज़ देख सकते हैं सबसे पहले, वो यह है कि height अभी भी कितनी आएगी इस originally मेरे पास पूरा parallelogram आ रहा था, जबकि अब मेरे पास जो diagonal BA है, वहाँ तक ही मैं जा रहा हूँ area shade करने के लिए, तो मैंने क्या क्या है, नीच अले parallelogram का केवल आदा ही portion consider किया है, to get volume of tetrahydran, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, आपके असमें ऐसे कुछ आएगा, one third of, A naught कितन हो जाएगा इसका मतलब, इस figure का area of base कितना है, इस figure के area of base का आधा, तो area of base यहाँ पे हमने A से एक डिनोट किया है, तो यह कितना हो जाएगा, A by 2 हो जाएगा, into कितना हो जाएगा, H हो जाएगा, what is this giving us, this is giving us one sixth of A into H, बास समयारी कैसे होता ही, one sixth of A into H, और A into H क्या है, A into H volume of parallel of pipette है, ठीक है, ऐसे कुछ parallel lines draw कर देता हूँ, यहाँ पे denote करने के लिए, volume of parallel of pipette जो है, वो A into H है, तो इसका मतलब क्या करना है केवल, जो formula हमें already पता है, उसका one sixth कर दो, तो आपको यहाँ पे volume of tetrahedron भी मिल जाएगा, clearly यहाँ पे आपको क्या नजर आ रही हैं clear हुआ, all right, so now again, let us move on with a few more important results, ठीक है, उसका फिर questions के उपर आता है, तो हमने क्या क्या discuss कर लिया हैं, हमने एक तो यह point discuss किया है, कि अगर ABC vectors IJK के terms में नहीं हैं, तो box कैसे निकालता है, second हमने यह discuss किया है, कि volume of tetrahedron हम कैसे discuss करते हैं, ठीक है, तो one sixth of box of ABC होता है, next point यहाँ पर देखो, मैं आपको यहाँ पर दो important determinants बता रहा हूँ, ठीक है, पहला वाला जो है, वो related है, area of parallelogram से, ठीक है, specifically देखा जाए तो square of area of parallelogram, यहाँ पर हम discuss करना चाहते हैं, तो हमने जब parallelogram create किया था, ठीक है, जब हमने parallelogram create किया था, using A vector and B vector, तो इसका geometrical understanding जो हमने लिया था तो यह था, कि A cross B का magnitude होता है, वो area के ही बराबर होता है, ठीक है, अब यहाँ पर मैं करना क्या चाहता हूँ, A cross B का square, यहाँ पर find करना चाहता हूँ, specifically A cross B के mod का square, यहाँ पर मैं find करना चाहता हूँ, तो वो जो आएगा आपके पास में, conveniently लिखा जाता है, इस particular format में, which is, क आपके बास में, basically यहाँ पर चार portions है, ठीक है, पहला portion क्या है, A dot A, उसके बाद में, A dot B, फिर आपके बास में, B dot A and B dot B, एसको आपके बास में है, इसको solve करके आपके बास में A cross B के mod का square ही आता है, ऐसा analyze करके रख लेते हैं, ठीक है, अगर ऐसा analyze करके रख लेंगे, तो क कर लेंगे, ठीक है, so that's why we need to remember these important results, because question में, data इस तरीके से use करने के लिए दिया हुआ हो सकता है, ठीक है, तो इसको थोड़ा सा एनलाइस करके देखते हैं, आपके असमें आने के वाला है यहाँ पर, वैसे नीचे भी कितना हो जाएगा, magnitude of A into magnitude of B into cos of angle between them, और यह हो जाएगा आपके असमें, magnitude of B का square, अगर आप इस quantity को open करते हो, determinant को तो कैसे open होगा, यह दोनों multiplication में जाएगे, यह दोनों multiplication में जाएगे, तो आपके असमें आएगा, determinant of, sorry, magnitude of A का square, magnitude of B का square, minus, यह दोनों जाएगे, तो यहाँ पर भी magnitude के square आजाएगे, और साथ में cos square theta आजाएगा, तो जब आप यहाँ से magnitude of A का square, magnitude of B का square common निकालोगे, तो आपके असमें अंदर कितना पचेगा, 1 minus cos square, 1 minus cos square कितना हो जाता है, sin square हो जाता है, कितना हो जाता है, sin square हो जाता है, b का square ही है a cross b का square ही है ठीक है so that's why ये भी work करता है पता होना चीए कि ये भी work करता है all right इसी चीज़ को आप एक तरी के से फिर से लिख सकते हो a cross b के magnitude का square can also be written as a cross b dot a cross b ठीक है ये दुनों एक ही बात है a cross b dot a cross b करना या फिर a cross b के magnitude का square करना एक ही बात है all right so determinant हम याद रखेंगे और ऐसा ही similar determinant और है बच्चों हमरे पास जहां पर हम देख रहे है volume of parallel pipette जो है उसका square कितना आता है इसके पहले हमने क्या देखा था area of parallelogram का square का value कितना लिख सकते हैं और वैसे हम फिर से देख रहे है volume of parallel pipette का square का value कितना लिख सकते हैं तो यहाँ पर फिर से अगर आपको इसको देखना है कि हाँ यह सही बात है तो फिर से आपको determinant के बारे में थोड़ा से जादा पता होना चाहिए यहाँ पर determinant का product कैसे करते हैं आपको पता होना चाहिए ठीक है एक बार कोशिश करके देखते हैं लेकिन अगर किसी को determinant जादा पता नहीं है तब भी उसने at least यह result तो भी याद अरफना चाहिए कि आपको a.a, a.b, a.c, b.a, b.b, b.c, c.a, c.b, c.b, c.a, c.b, c.c. यह जो determinant है यह आपको क्या create करके देता है यह आपको volume of parallel pipette मतलब box of a, b, c का square create करके देता है ठीक है और एक बार कोशिश करते हैं समझने की hopefully यहाँ पर बच्चे समझ पाएंगे मेरे पास यहाँ पर अगर a vector is a1 i cap plus a2 j cap plus a3 k cap है उसके बाद मेरे पास b vector b1 i cap b1 i cap plus b2 j cap plus b3 k cap है और c vector मेरे पास c1 i cap plus c2 j cap plus c3 k cap है ठीक है तो अगर मैं आप से बोल रहा हूँ यहाँ पर कि box a b c का square निकाल के बताओ क्या निकाल के बताओ box a b c का square निकाल के बताओ तो आप बोलोगे box a b c हमको लिखते आता है उसी चीज को multiply कर लेंगे फिर से ठीक है तो यहाँ पर box a b c का square कैसे लिखा जा सकता है box a b c का square हो जाएगा आपके बास में determinant a1 a2 a3 b1 b2 b3 and c1 c2 c3 के साथ में multiplication में जाएगा यही same determinant a1 a2 a3 b1 b2 b3 and c1 c2 c3 ठीक है अच्छा अब अगर मैं आपको बताओ कि यहाँ पर determinant की यह property है कि determinant का अगर मैं transpose कर देता हूं तो भी हाँ पर आपका result determinant का चेंज नहीं होता है then I guess you all should agree ठीक है at least जिनको बच्चों को determinant की basic properties पता है वह agree करेंगे और actually determinant तो actually row by column के साथ साथ row by row भी multiply होते हैं लेकिन क्योंकि हमें matrices जैसा multiplication करने की ज्यादा आदत है इसलिए मिहाँ पर एक extra step कर रहा हूं जहाँ पर मैं आपको बता रहा हूं कि आपके पास में जिसे second वाला determinant जो कैसे बन सकता है a1, a2, a3 को change नहीं कर रहा हूं ठीक है लेकिन आगे वाले को मैं यहाँ पर change करके ऐसा कुछ लिख रहा हूं जहाँ change किया है उसको अलग color से लिखता हूं मैं आपके पास में ऐसा कुछ आ रहा है a1, a2, a3 नीचे b1, b2, b3 column में आ गए और वैसे c1, c2, c3 column में आ गए ठीक determinant क्या है हम उसके उपर discussion करना चाहता है ठीक है वो single determinant यहाँ पर क्या बने वाला है तो आपके पास में यहाँ पर determinant में क्या क्या आएगा कैसे कैसे multiply होती ही चीज़े आपके पास में first row multiply होता है first column के अंदर तो यहाँ पर बनेगा क्या a1 square प्लस a2 square प्लस a3 square a1 square प्लस a2 square प्लस a3 square उसके बाद क्या करेंगे first row second place वाला value निकालने के लिए इसको multiply करेंगे अगले वाले column में तो क्या बनेगा a1 b1 a2 b2 a3 b3 a1 b1 a2 b2 plus के साथ में and plus के साथ में a3 b3 ठीक है उसके बाद में एक और आएगा आएगा जब आप इसको multiply करोगे आगे c वाले के साथ में तो c वाले के साथ में जब में multiply करूँगा तो होगा क्या आपके उसमे a1 c1 a2 c2 and a3 c3 तो I guess यहाँ पर सारे बच्चे सोंझ पा रहे हैं कि मेरे पास जगे नहीं है तो मैं लिख तो नहीं पाऊंगा लेकिन शायद यह feel आ रही है आपको कि यह जो values है वो actually क्या है अगर normally calculation देखके जो actual value होनी चाहिए वो लिखना start कर सकता है जैसे आपके पास में अगर a1 a1 a2 a2 a3 a3 लिखा हुआ है मतलब आपने basically a को a के साथ में dot किया होगा तब ही तो यह बना होगा a1 a1 a2 a2 a3 a3 कब बनेगा जब आप a को a के साथ में dot करोगे तब बनेगा यह magnitude of a का square ही तो है मतलब यह actually a dot a जैसा लिखा जा सकता है वैसे ही a1 b1 a2 b2 a3 b3 a1 b1 a2 b2 a3 b3 कब बनेगा जब आप a और b को dot करोगे तब बनेगा और वैसे हमारा जो इलाज यहां पर बनने वाला था जिसके लिए हमारे पास जगे नहीं थी वो क्या था a1 c1 a1 c1 a2 c2 and a3 c3 तो यहां पर आना क्या चाहिए आपके आसमें a dot c actual इ second वाला row उठा लो और एके करके सारे columns में multiply करो तो बनेगा क्या आपका b1 a1 अब b1 a1 बनाए तो उसको लिखने के लिए आप b dot a लिख सकते हो वैसे उसकी value a dot b के बराबर है लेकिन अब यहां पर लिखना है अगर बहुत ही अच्छे से तो आप b dot a लिखो उसको ठीक है next आ b and c dot c आएगा यह result हमें याद रखना ही है यह result हमें याद रखना ही है clear हो रहा है okay एक बार फिर से result को देख लेते हैं हमने यहाँ पर थोड़ा सा कोशिश किया लिखने का I hope यहाँ पर बच्चे सौझ पाए हैं उस बात को ठीक है मैं actually यह सारा लिखके इसलिए दिखा रह ताकि आपको यहाँ पर questions में दिक्कत ना आए ठीक है तो आपके पास में ABC के box का square किसके बराबर होता है A dot A A dot B A dot C B dot A B dot B B dot C and C dot A C dot B C dot C वाले determinant के बराबर होता है ठीक है ओके तो यहाँ पर हमने फिर से और एक important result पढ़ा है जिसकी मदद से एक question try करते हैं जो यहाँ पर actually 2008 के paper में आया भी है इसका मतलब अगर आपने बहुत सारा vectors पढ़ लिया लेकिन आज के lecture में जो हम यहाँ पर important concepts discuss कर रहे हैं अगर आपने वो miss out कर दियें तो इस तरह के questions आपके छूट सकते हैं एक्जामें ठीक है so don't take these results lightly यह बहुत ही important है इनको आपको याद रखना ही है क्या बोला गया इस question में इस question में बोला गया है कि edges of a parallel piped are unit length यहाँ पर जो सारे length है उस figure के वो तो one unit के ही है and are parallel to non-coplanar vectors a vector b vector c vector तो इसका म मेरे पास a cap b cap c cap जो है figure में आना चाहिए मेरे पास एक parallel piped है जिसके co terminus edges में हाँ पर मान सकता हूँ a vector sorry a cap b cap and c cap ठीक है all right अगर यह figure मेरे पास आता है such that a dot b b dot c c dot a is equal to half then the volume of parallel piped कितना होगा अब यहाँ पर हमें पता है यार volume of parallel piped का value निकलता कैसे है वो तो box of abc से निकलत है ठीक है तो हमारा answer हो ना हो box of abc है लेकिन आपके पास डेटा जिस तरीके से दिया हुआ है आपका previous knowledge आपको help नहीं करेगा to get the answer यहाँ पर आपके पास में box of abc लिखने का तरीका क्या है a1 b1 a1 a2 a3 b1 b2 b3 c1 c2 c3 यहाँ पर लेकिन अब आपके पास में abc जो है वो components के format में दिये हुए हैं ही नहीं तो अब यहाँ पर component के format में जो determinant मनता है वो create नहीं कर सकते और वैसे ही अगर आप यहाँ पर दूसरा definition देखते हो कि दो का cross करके तीसरे के साथ में dot करूंगा जो हमने बिल्कुल initially पढ़ा था जिसके अंदर sin theta cos phi आता है वो भी ने लग पाएगा क्योंकि आपके पास में यहाँ पर वैसा भी data available नहीं है आपके उसमें जो data available है वो क् factors का dot वाला result actually क्या है एक ABC का box नहीं है वो ABC के box का square है ठीक है ABC के box का square कितना आता है A dot A ओहो एक बार फिर से लिख देता हूँ आपके उसमें आता क्या है A dot A फिर A dot B A dot C उसके बाद B dot A B dot B and B dot C उसके बाद C dot A C dot B and C dot C यह आपको actually लिखते इस question में आएगा और इसी के वज़े से यह question अभी solve हो पाएगा ठीक है तो हमरे बस A dot A B dot B C dot C इस particular case में कितना आएगा क्योंकि आपके पास में यह सारे unit vectors है actually लिखना क्या चाहिए था मैंने cap के साथ में लिखनी चाहिए थी सारी चीज़े लेकिन आएगे से यहाँ पर आप समझ ज़आ गोई मेरे feelings को कि यहाँ पर में cap ही लिखना चाहरा था ठीक है अब के समें A dot A कितना आने वाला है वन आने वाला है बी डॉट B कितना आने वाला है वन आने वाला है वन आने वाले क्योंकि हैं पर तो यहां पर A.B, A.B का value टालते हैं इसके अंदर, A.B का value हाफ आएगा, यहां हाफ आएगा, यहां हाफ आएगा, सब जगे हाफ आगया, वैसे हाँ पर भी हाफ आगया, तो हमारे determinant complete हो गया, मतलब हमें जो निकल के आएगी value, वो क्या होगी, box A.B.C के square की value होगी, उसके वा 1, 1, 1, half, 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 and half, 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 यह solve करके हमारे पास answer आजाना चाहिए, अब इसको solve करने के अलगलग तरीके हो सकते हैं, आप यह तो directly इसको यहां पर क्या करो, directly इसको open करना start कर दो, या फिर आपको अगर यहां पर properties पता है, तो आप properties के use करके कुछ यहां पर कर सकते हो, यहां पर करो कि आप यह करो कि आप यह कर लो, row 1 goes to row 1 plus row 2 plus row 3, आप अगर यह transition करते हो, अगर आप यह transformation करते हो, तो आपके पास में नया है, determinant क्या बनेगा, row 1 plus row 2 plus row 3, सारे rows अगर आप आड कर दोगे तो half, half, 1, मतलब किता हो जाएगा, 2, half, half, 1, मतलब 2 हो जाएगा, और half, half, 1, हो गए, ठीक है, तो यहां पर आपके आपके असमें, half बचेगा, 1, बचेगा, 1, by 2, बचेगा और आपके असमें, half बचेगा, 1, by 2, बचेगा, और 1, बचेगा, अब जैसे मैं देखता हूं कि यहां पर, first row के अंदर सारे element same है, तो यहां पर मुझे तो, thought आता है, वह वहाँ पे दोनों elements 0 हो जाए और आपके determinant का calculation आसान हो जाए ठीक है तो पहले वाले column में हमने कोई change नहीं किया है change किसको कर रहे है column 2 और column 3 को change कर रहे है तो column 1 तो वैसे का वैसा लिख रहा हूं है two half and half उसके आद में यहाँ 0 यहाँ 0 है 0 यहाँ 0 करेंगे यहाँ हाँ यहीं पर हाफ 10 ओर क मश्यर निखर गारेंगे जाए इसलिए वॉलियूम का answer कितना हो जाएगा implies volume कितना हो जाएगा volume is equal to one upon root two हो जाएगा ठीक है क्योंकि हमें simple box abc find करके बताना था now things are looking easy now things are looking easy all right चलो आगे देखते हैं क्या इसकी मतद से और भी कुछ अच्छा हम सीख पा रहेंगे all right so let us try to do one more question इस question का पहले तो क्योंकि बहुत बड़ा length है तो पहले इस question को पढ़के समझने की कोशिश करते हैं उसके आद फिर हम यहाँ पर आगे discussion को proceed कर पाएंगे आपके आसमें यहाँ पर a vector है बी vector है और c vector है तीनों ही components के format में IJK के format में given है ठीक है अब यहाँ बे और क्या क्या दिया हुआ है कि c vector is a unit vector perpendicular to both the vectors a vector and b vector ठीक है c vector में खास बात क्या है कि वो a vector और b vector दोनों के perpendicular है क्योंकि हमने question यहाँ तक पढ़ लिया है तो ऐसा करते हैं कि decode करना भी start कर देता है ठीक है यहाँ से मुझे क्या सुझ में आता है जो data given है यह जो statement given है यह मुझे indicate कर रहा है कि c.a के place में 0 डाल सकते हो और c.b के place में भी 0 डाल सकते हो इस statement का जो use करेंगे वो इस तरीके से करेंगे obviously all right और क्या दिया है यहाँ पर important point कि आपके पास में c is a unit vector अब c जो unit vector है c is a unit vector इसका use करेंगे कि जहाँ पर भी आपको c का magnitude यूज करने की जरूत पड़ेगी वहाँ पर हम one use कर सकते हैं if angle between if angle between a and b is pi by 6 if angle between a and b is pi by 6 इस चीज का use कहाँ पर होगा जब भी आपको a dot b लिखने की जरूत पड़ेगी तो आप इसका use करोगे चीज करोगे और एट तो a dot b यहाँ पर हमें लिखना इसका मतलब पड़ेगा कहिने के शायद मुझे पूछा क्या गया है मुझे पूछा क्या है कि यह जो determinant है इसका square का value बताओ यह जो आपके बास में determinant है इसके square का value बताओ तो जब भी मैं यह देखता हूं मेरे पास तो दिमाग में यह आता है कि यह तो box पूछ रहा है यह जो coefficient का थोड़ा सा clean करते हैं चीजों को और अब उस expression को समझते हैं कि यह क्या है यह expression है हमारा box of ABC का square which can further be written as dot वाला expression ABC के box का square is equal to कितना हो जाएगा determinant के अंदर A dot A A dot B उसके बाद A dot C नीचे आएगा आपके बास में B dot A B dot B and C dot B dot C और ऐसे last वाल भी complete कर लेते हैं ओके तो यह importance बच्चों शायद आपको इस question के बाद जादा clarity आएगी कि यह determinant पता रखना कितना important है all right so we have the determinant that will help us in finding the final value now आपके पास में जहां पर भी A dot A आ रहा है उसके प्लेस में आपके लिख सकते हो mod A का determinant mod A का square लिख सकते हो A dot B A dot B का जादा हम कुछ करने सकते हैं लेकिन A dot C और B dot C का कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पर perpendicular to both A vector and B vector था तो यहाँ पर आपने decide कर लिए था कि 0 क्या क्या होने वाला है तो A dot C B dot C C dot A and C dot B यह चारो values तो 0 होने वाला है और आपको यह पता है कि C vector जो है वो एक unit vector है तो C dot C के place में हम क्या डालेंगे C dot C के place में हम ultimately 1 डालेंगे ठीक है लेकिन बाकी चीजों का हम कुछ कर नहीं पा रहे है अभी at least करना चाहते नहीं है ठीक है इसको बाद में deal कर लेंगे तो यहाँ पर मेरे पास जो value create हो रही है उसको ओपर ध्यान देते हैं क्या बनेगा यहाँ पर हमारे पास A dot A के place में determinant mod of A का square आएगा उसके आद में यहाँ पर A dot B वैसे लिखे रखता हूं में फिर 0 आएगा उसके बाद A dot B लिख लेते हैं इसको कोई दिक्कत नहीं है उस हमारे पास हमारा answer निकल के आना चाहिए देखते हैं चलो इसको अच्छे से आप अगर इसको open करना चाहते हो तो आप या तो row 3 के about open कर लो या फिर column 3 के about open कर लो कि इसके अंदर एक ही term है तो मैं लिख से row 3 के about open कर रहा हूं तो वन के साथ multiplication में कितना आएगा वन के साथ multiplication मे इन दोनों का product तो इन दोनों का product कितना है magnitude of a का square magnitude of b का square ऐसा आएगा और क्या आएगा साथ में आप क्या साथ आएगा यहां पर a.b मतलब a.b into a.b मतलब a.b का square मतलब क्या आएगा magnitude of a का square magnitude of b का square into cos square theta हम अपर पास ऐसा कुछ expression finally बच रहा है तो अगर यहां पर magnitude of a का square magnitude of b का square common निकालेंगे तो आपके संदर बचेगा 1 minus cos square theta which will become sin square theta तो हमें यहां पर पता क्या है हमें यहां पर theta का value पता है angle between a and b हमें दिया हुआ था जो अभी तक हमने use नहीं किया है तो अगर मैं theta का value 30 degrees यहां पर use करूंगा तो मिरे पास कितना आ जाएगा 1 by 2 का square which is 1 by 4 so what we want final answer to be is one fourth of magnitude of a का square into magnitude of b का square magnitude of a का square into magnitude of b का square क्या अब यह दोनों values हम उपर से देखके लिख सकता है क्योंकि हमें a1, a2, a3 components पता है तो magnitude of a का square कितना हो जाएगा a1 square plus a2 square plus a3 square और वैसे magnitude of b का square कितना हो जाएगा b1 square plus b2 square plus b3 square यहाँ पर आपके पास में फिर final result डूने लाइक expression आ चुका है इसका मतलब ठीक है तो आपके आपके पर से options देखे जाएं क्या है यह आपके पास में चार options थे तहाँ पर मेरे पास में यह वाला option जो है बिलकुल correct नजर आ रहा है which is C ठीक है so that's how we are now able to solve these questions very easily I hope यहाँ पर सारे important results जो हम discuss कर रहे है वो आप याद रखोगे और इनको questions में अगर जरूत पढ़ती ही तो timely use भी कर पाऊगे okay so I think we are done with the important result part now the next part that we want to understand is vector triple product vector triple product इसका discussion करना चाहते है जैसे हमने स्टार्ट किया था ट्रिपल प्रोड का discussion ठीक है तो हमने बोला था यह triple product actually हम कर रहे है अगर तीन vectors का प्रोड कर रहे है तो दो तरीके से किया जा सकते है है ना final result हमें scalar मिले या फिर final result हमें vector मिले तो अब यहाँ पर finally हम discuss कर पाएंगे कि यह vector finally हमाई answer कैसे मिल सकता है ठीक है तो आपके उसमें अगर ABC तीन vectors है नो वेक्टर ट्रिपल प्रोडट की थियोरी बहुत चोटी है ठीक है आप में अगर बस इन रिजल्ट्स के expressions भी पता कर लिए तो आपको यहाँ पर questions basically करना स्टार्ट करना है फिर उसके बाद में क्लियर है तो लेट स्टाइब कि यह जो क्रॉस प्रोडट हो रहे हैं और वेक्टर आंसर फाइली निकल के आ रहे हैं उनका simplified expression क्या होना ची जो usable format वाला expression है वो यहाँ पर क्या होना ची ठीक है that's what we are targeting now तो आपके आपके पास में यहाँ पर a vector b vector c vector है और three vectors then इनका value कितना होना ची तो यह पहली बात सोचते हैं कि यह भी vector triple product का correct expression है यह भी vector triple product का correct expression है लेकिन इन दोनों के answers अलग-अलग आएंगे इन दोनों के answers अलग-अलग आएंगे these are not equal vectors ठीक है these are entirely different vectors बहुत ही जादा अलग answers यहाँ पर निकल के आने वाले लेकिन यह भी vector triple product है और यह भी vector triple product है difference कि यहाँ पर पहले bracket B और C पर लगाएं बाद में bracket A और B पर लगाएं ठीक है that is the only difference all right so let us try to decode I think this one है यह हमारे पास ऐसे करते हैं दो parts में इसको कर लेते हैं दूसरे अलग को पहले करते हैं ठीक है so what we want to understand is कि यह value कितनी होगी first value value कितनी होगी which is a cross b cross c का value कितना निकल के आना चाहिए so I guess यहाँ पर हम ऐसे कुछ करने की कोश्च करेंगे यह आपको समझने में ज्यादा आसान पड़े इसलिए ऐसा करते हैं पहले वाला expression इसी को माना कर चलता है ठीक है a cross b cross c का final result कैसे दिखना चाहिए और यहाँ पर हम सोचना चाहते है तो यहाँ पर थोड़ा साब को logic आप यहाँ पर use करना पड़ेगा कि process किस तरह से चल रहा है ठीक है starting the logic से होगा मैं आप पर बोल रहा हूँ कि पहले b और c का cross होगा मैं बोल रहा हूँ सबसे पहले b और c का cross होगा अगर मैं b और c का cross करूँगा तो क्या figure imagine कर पा रहे हूँ लेट से आपके पास में इस तरह का parallelogram है क्या parallelogram साई बना है नहीं बना है और अच्छा बनाते है आपके पास में ऐसा क्यूंश parallelogram है ठीक है जिसके edges जो है वो β in sign और और c vector ठीक है आपने किया इनका cross आपने इनका cross किया तो finally हो गया रहा है आपके पास में जो vector निकलके आ रहा है वो इस plane के ही perpendicular है यहां पर आपको सोचना पड़ेगा कि बी और सी जो है वो horizontal plane में है तो आपके पास में जो वेक्टर निकल के आ रहा है वो perpendicularly उपर जा रहा है बी क्रोसी का एंसर वर्टिकली उपर जा रहा है 3D में सोचना सा आपको यहां पर सोचना पड़ेगा अच्छा अगर आपको यह बास सोचना आती है कि यह वर्टिकली उपर चला गया क्यों क्योंकि दो वेक्टर का क्रोस करके आपको जो नया वेक्टर मिलता है n-cap जो direction होती है वो उस plane के परपेंडिकलर जाता है जिस plane में बी और सी लाए करना है अब यहां पर जो तीसरा वेक्टर a वेक्टर हमारे पास बचा हुआ है वो कहीं भी हो सकता है उससे हमें फरक नहीं पड़ रहा है ठीक है अब मैं करना क्या चारा हूँ उसके बाद में ये answer निकल चुका है n-cap के terms में मैं अब n-cap वाला answer को एक a वेक्टर के साथ में cross करना चारा हूँ फिर से आप यहाँ पे अब N के perpendicular करोगे चीजों को तो वो जो नया vector आने वाला है लेटस से M cap आने वाला है वो कहाँ चला जाएगा वो वापस B और C के plane में चला जाएगा तो पहले हम क्या किये थे पहले हमने B cross C करके B और C के vector के perpendicular direction में चले गये थे हमने फिर से एक बार क्या किया cross किया तो जो यहाँ पे vertical direction दिया वो कैसी हो जाएगी फिर से perpendicular होके horizontal हो जाएगी जैसी वो vector horizontal हो गया तो हमें बोल सकते हैं कि वो B और C के plane में आ गया ठीक है So this is the kind of visualization that you will need क्योंकि इसके बाद में आपको यहाँ पे question solve करना बहुत आसान पड़ेगा ठीक है मुझे पता चल गया है कि इसका जो final result होना चाहिए इसका जो final result होना चाहिए वो B और C के plane में ही होना चाहिए ठीक है अगर इसका final result B और C के plane में होगा तो क्या मैं उसको lambda times of B vector plus mu times of C vector लिख सकता हूँ क्या क्या हमने ये बात सुनी हुई है linear combination of vectors के discussion में कि अगर दो vectors के plane में ही मुझे तीसरा vector लिखना होता है तो linear combination की मदद से लिखा जा सकता है so all I want to do is now कि somehow find the value of lambda and mu अगर मैं lambda और mu की values कुछ करके find कर लूँगा तो मेरे पास यहां पर exact expression क्या बनना चाहिए वो value आ जाएगी मेरे पास ठीक है so let us try to do that आपके पास में यहां पर जो दिया हुआ expression है वो क्या है कि ये इसके बराबर है तो ऐसे करते हैं यहां पर किसी एक vector के साथ में dot ले लेते हैं ऐसे करते हैं दोनों side dot of a vector कर लेते हैं क्या कर रहे हैं दोनों side dot of a vector कर रहे हैं clear dot a both sides जिससे squaring both sides करने के हमें आदत है वैसे ही vector equation में हमें dot a both sides cross a both sides करने के आदत डालनी होगी ठीक है आगे चलके हम vector equation solving के भी questions करेंगे तो अगर मैं यहां पर देख रहा हूँ कि ये जो vector आया है ये finally a और n दोनों के perpendicular है साथ में तो 0 answer आना चाहिए क्योंकि ये जो resultant vector है ये a vector के perpendicular है तो perpendicular vector का अगर मैं a के साथ में dot करूँगा तो answer 0 आ जाएगा तो मेरा ये जो process है ये lhs में 0 generate कर रहा है right hand side में क्या बनेगा right hand side में बनेगा आपका lambda times of a dot b and plus mu times of a dot c clear हो रहे है तो ये काफी simple expression आ गए क्योंकि यहाँ पे अब सारी की सारी scalar quantities है what I can imagine now is कि आपके पास में ऐसे कुछ हो रहा है कि lambda lambda times of a dot b is equal to minus of mu times of a dot c obviously यह जो mu अला value है ऐसा सोचो कि मैं left hand side लेके आ गया तो आपके पास में lambda times of a dot b जो है वो mu times of a dot c के बराबर होगे तो इसका क्या मतलब है अगर मैं equality maintain करके रखना चाहता हूँ तो lambda और mu कैसे होना चाहिए similar type के magnitude के होना चाहिए तो यहाँ पर अगर मैं imagine करता हूँ कि lambda का value a dot c के बराबर है lambda का value a dot c के बराबर है ठीक है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा a dot c into a dot b तो mu का value मैंने कैसा रखना चाहिए minus of a dot b रखना चाहिए minus of a dot b रखने से फायदा क्या होगा कि आपके पास में यहाँ पर भी क्या हो जाएगा a dot b into a dot c create हो जाएगा so we want to create the same expression so what I am thinking is कि यहाँ पर आपके पास में lambda और mu किस तरह से होने चाहिए तो lambda अगर आपके पास में a dot c है lambda आपके पास में अगर a dot c है what we are concluding is if lambda is equal to a dot c then mu should be is equal to minus of a dot b ठीक है और यही expressions की actual value आती है यहाँ पर आप यह मान सकते हो कि lambda is equal to alpha times of a dot c हो सकता है sir और mu is equal to minus of alpha times of a dot b हो सकता है बिल्कुल सही है वो thought भी लेकिन आप यहाँ पर alpha की value जब calculate करोगे so for all vectors that value comes out to be 1 ठीक है and that's why the exact value of lambda and mu that we want is written here lambda की value a dot c and mu की value minus of a dot b यहाँ पर मैंने equate कैसे किया है I hope यहाँ पर आप समझ पाओगे इसको थोड़ा शांती से सोचोगे तो ठीक है मेरे पास क्या है a dot b already ref में रिखा हुआ है right में a dot c भी है तो मैंने सूचा है इसको lambda को a dot c बना लो तो lambda को मैंने a dot c बना लिए lambda को जैसे मैंने a dot c बनाया तो आपके पास में mu का calculation करने की यहां पर आपके पास में पर्मिशन आ गई क्या करो सबसे पहले तो a dot c a dot c cancel कर दो a dot c a dot c cancel कर दो ठीक है तो आपके पास में minus sign इस तरफ ला कि कितना answer आ जाएगा minus of a dot b answer आ जाएगा ठीक है simple है यहां पर आपके पास में lambda और mu की values आ चुकी है तो इसका मतलब हमें final expression लिख सकते हों बड़ी आसानी से कि आपका जो a cross यह आपका पहला expression that is a cross b cross c जो है वो क्या होना चाहिए b vector के साथ में होना चाहिए a dot c multiplication में and minus a dot b आना चाहिए c vector के साथ multiplication में ठीक है a dot b आना चाहिए minus of a dot b आना चाहिए ठीक है minus of a dot b so this is the final expression that you need to remember और vector triple product में बहुत जादे यहाँ पे theoretical concepts नहीं है आपको उसे पता होना चाहिए कि triple product को जादा आसानी से कैसे लिखा जा सकता है यह इसका expanded format में expression है क्या बाद समझ में आ रही a dot c into b vector minus a dot b into c vector बहुत ही important थी लेकिन question में ultimately अगर इस expression का use करके answer निकलने वाले है then let us try to remember this formula once and for all है ना यहाँ पर देखो आपके बास में answer किसे निकल के आदे आप यहाँ पर देखो कि line से 3 vectors लिखे हों bracket किसकों पर लगा है वो important नहीं यहाँ पर line से 3 vectors लिखे हैं सबसे पहले आपने वो देखना ची bracket को बाद में importance देंगे तेहाँ पर बीच वाला vector कौन सा है b vector है तो इसका मतलब आपका जो final answer है वो b vector के साथ में start होगा this is how you need to remember नहीं तेहाँ पर plus minus के दिक्कत हो जाएगी यहाँ पर तीनों में से जो बीच में लिखा हुआ है वहाँ से आपका answer start होगा अब यहाँ पर हमें पता है कि यह जो final answer है यह bracket में जो vectors लिखे हुए हैं उनके co-planer होता है उसमें से आपने एक तो अलरड़ी लिख दिया है तो दूसरा आला कौन सा होगा जो bracket में दूसरी quantity बची होई हो वो आपको बाद में लिखना है जो bracket के अंदर दूसरी quantity दिखे होई हो आपको बाद में लिखना है तो यहाँ पर B vector और C vector पिच्चर में आ चुके है अब इनके coefficients क्या होता है coefficients पहले वाले का कितना हो जाएगा पहले वाला B निकालना है B का coefficient अगर निकालना है तो बाकी दोनों का dot करो और अगर C का coefficient निकालना है तो बाकी दोनों का dot करो जो बचे हुए हैं उनका dot करके आपके बास में हाँ पर final result आ जाता है clear होई बात है इस तरह से अगर आप यहाँ पर फॉर्मले को समझते हो याद रखते हो तो आपको कभी भी ऐसा नहीं लगएगा कि हाँ पर हम कहीं sign का mistake तो नहीं कर रहे है क्या हम यहाँ पर सई चीज़े dot कर रहे है क्या हम यहाँ पर coefficient सही लिखें आपको ऐसा कभी भी दिक्कत नहीं फिर से एक बार बोलके दिखा तो हमें आपको तीन वेक्टर से लिखें बीच वाले वेक्टर को पहले लिखो ब्रैकेट में जो दूसरा वेक्टर उसको बाद में लिखो ठीक है बीच में मैनस का sign तो आए गई ठीक है आपके सब में coefficient क्या है यह पता करना है तो आपके सब से हम इस फॉर्म में को अच्छा से याद रख सकता है ठीक है और वैसे ही हमारे पास एक और रिजल्ट है जिसके अंदर ब्रैकेट एक्शली एक क्रॉस बी के ओपर लगा हुआ है ठीक है अब मेरे ख्याल से ज्यादा अच्छे से इसको डाइक लिख पाऊगे यहां पर मैं पके कर लिखे तो समझो हो यहां पर कितना डिफरेंस है यहnya पर वाला एकस्प्रेशन आपको याद करा है तो मैं कैसे याद करा सकता हूँ कि आप यहां पे देखो कि B चौला वेक्टर कौन सा है, B वेक्टर है, तो आपके कहानी B वेक्टर से start होगी, bracket के अंदर दूसरा वेक्टर कौन सा है, A वेक्टर है, तो साथ में आपका A वेक्टर भी आएगा help करने के लिए, B से माइनस का sign तो आना ही चीए, ठीक है, अब B अगर आपको coefficient लिखना है, तो कितना लिखोगे, B वेक्टर का coefficient हो जाएगा आपके आउस में A dot C, ठीक है, और A वेक्टर का coefficient के ता हो जाएगा आपके आउस में B dot C, ठीक है, ठीक है, तो आज के लेक्चर में जो मैंने आपको important points बता हैं, उनका अच्छे से revision करो, उन पर ब आपके अगर कोई doubts रहे थे vector algebra में तो उनको देखो एक बार कि कहीं वो important results की वज़े से तो नहीं आ रहे थे आपको करते हैं ठीक है there is a possibility कि आपके जो doubts हैं इन important results की वज़े से अटके होए थे ठीक है try to do those doubts one second and यहां पर हमारे पास जो questions करने की यहां पर अभी थोड़ा सा time क्योंकि नहीं है so we can actually do these questions in our next lecture ठीक है but until then आगर आपको लग रहा है कि यहां पर सब कुछ बढ़ी है चल रहा है तो इसी तरह से classes attend करते रहो लेकिन अगर YouTube पे हम इतने अच्छे से पढ़ पा रहे हैं तो आप सोचो जो platform and academy plus education के लिए बना है उसके उपर कितने अच्छे से आपको बाते समझ में आएंगी ठीक है यहां पर teachers वही है है ना लेकिन आप teachers के साथ में अगर ज्यादा अच्छे से यहां पर just कर पाऊं ठीक है और यह सब बच्छों आप कर सकते हो केवल 50-60 रुपे पर डे यहां पर spend करके ठीक है यूज कोड जैलाई वहनेवर यू ट्राइट तो सब्सक्राइब ठीक है एक साल का अगर आप सब्सक्रिशन लोगे तो 27,000 में आपको यहां पर मिलेगा which is quite affordable लेकिन आपको अगर ऐसा लग रहा है यार कि यह price भी जादा है and I can understand that क्योंकि इंडिया में बहुत ही varied financial background के बच्चे होते हैं ठीक है तो आपको अगर यह लग रहा है कि हम afford कर सकते हैं तब तो आपने कभी भी यह miss out नहीं करना चाहिए ठीक है क्योंकि इस से आपका rank improve पक्के से होगा लेकिन अगर आपके लिए selection important है आपके लिए बस selection important rank उतनी यह important नहीं then whatever we are doing here is also sufficient आप यहां पर rank भी बहुत अच्छी ला सकते हो लेकिन उसके लिए आपके side से dedication भी उतना ही जादा चाहिए क्योंकि जो बच्चे plus के उपर आचके हैं उनको already additional benefits मिल रहे हैं उनके comparison में आपको फिर महनत जादा करनी पड़ेगी ताकि आप उनके बराबर like रान लाइक बन जाओ ठीक है so make sure that you are practicing daily after the lectures on unacademy jay channel ठीक है यहां पर आपके सारे concept cover होंगे कोई भी concept छूटे का नहीं ठीक है so अगर आपने किसी ने भी अगर अभी भी subscribe नहीं किया है तो subscribe कर unacademy jay channel को जहां पर हम quality free education provide कर रहे हैं ठीक है और यहां पर bell icon प्रेस करोगे तो आपके कोई भी live lectures बच्चों miss नहीं होंगे and we would really appreciate कि अकर यहां पर बच्चे हमारी help कर पाएंगे इस movement को आगे बढ़ाने में and if they can share this particular session with the hashtag jay live daily on their social platform social media platforms facebook and instagram ठीक है we will also be able to follow these students ठीक है हम करना चाहते हैं और इस movement को आगे बढ़ाना चाहते हैं ठीक है और हर बार की तरह बच्चों आपको notes available होंगे description box में so do download the notes keep them with you ताकि आपको यहां पर revision करते समय ताइम थोड़ा सा बच जाए ठीक है और आज के लिए इतना है बच्चों ठेक एर बाबाए